नमस्कार दोस्तें जैसे कि आप देख सकते हैं कि अभी हम हैं गिर्दर नरसरी में और यहां नरसरी के पीछे के एरियाज में हमारे जो खाली जगे पड़ी हुई है और इसमें कापी खरपदवार हो रहे हैं और यह आप देख सकते हैं यह हमारा छोटू पावर वीडर जो की किसान क्राप्ट कमपनी का है 6320 मॉडल है इसका के के आई सी 6320 मॉडल है किसान क्राप्ट कमपनी का और इसका यूज हम निराई गुलाई के लिए लेते हैं और अभी यहां देख सकते हैं कि कापी ज़यदा खर्पद्वार हो रहा है जिसा कि आप देखिए इदर बहुत ज़्यादा मात्रा में खरपतबार हो रहा है जो की बहुत कापी ज़्यादा मशक्कत करने के बाद ये इसकी गुडाई होगी लेकिन हम इसका यूज्स करेंगे पावर वीडर का और इसका यूज करके हम इस काम को कापी इजी कर लेंगे और यहाँ पे हम लगाने वाले हैं हमारे केचिन के डेली यूज के परपस से कुछ छोटी मुटी जगे तयार करके कुछ थोड़ी थोड़ी कॉंटिटी में सबजी यहां जैसे की टमाटर बेंगन लॉकी और भी बगएर बगएर जैसे पत्तागों भी हुआ तो वही उसी के लिए हम यह जगे तयार कर रहे हैं गड़ाई गड़ाई करके इसमें चोटी-चोटी क्यारिया या बेड तयार करके पौदे ट्रांस्प्लांट करेंगे तो कापी समय से यह काम डिले हो रहा था क्योंकि हमारे जो केमरमेन हैं सही समय पर नहीं आ पा रहे थे हम उनका बेड़ कर रहे थे कि वह अगर आएं तो । इसका यह काम करते हुए हम वीडियो सूट करें कि किस तरीके से हम इस जगए को रैडि करते हैं ताकि आप भी वीडियो में देखशकें कि किस अपना purchase किया हुआ है तो इससे हमारा काम काफी easily हो जाता है लेकिन आपका छोटा मोटा काम है कोई block के अंदर अगर आप kitchen garden बनाना चाह रहे हैं या कोई खरपतबार हो रहा है उसको आप गुडाई मारके उसमें कोई vegetable लगाना चाह रहे हैं जैसे पत्ता को भी टमाठर और काफी easily हो जाता है जैसा आप वीडियो में देख पा रहे हैं अब ये इस तरीके से बहुत ही अच्छे ढंग से काफी गहरी गुडाई करके देता है और जो खरपतबार है उसको भी तोड़ मडोर के side से उच्छा देता है मतलब अगर तेज दूप हो तो खरपतबार की एक गंटे में टाय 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 फिस हो जाती है वो मुर्जा करके और खतम हो लेता है तो इस तरीके से ये काम करता है और अब हमने इसका गुडाई कर लिया है गुडाई करने के बाद हम कुछ इस तरीके स इसमें क्यारिया और बैड तयार कर लेंगे और इसमें फिर पानी चोड़ करके और जिस तरीके से आप देख पा रहे हैं इस तरीके से इसमें पानी चोड़ करके और हम इसमें कुछ हमारे पास मिल्ची के प्लांट हैं और कुछ पत्तगोवी के प्लांट हैं और कुछ टमा हो गए हैं तो उनको भी हम ट्रांस्प्रांटिंग करने वाले हैं जगे में साइड से जो हमारी जाली लगी हुई है इस पर वो चड़ जाएंगे क्योंकि लौगी का जो फौदा होता बेल बर्गी होता उसकी बेल इदर उदर फैल जाती है तो उसी को हम बॉंडरी के सारे से और इस बॉंडरी का पूरा पूरा बेनिफिट लेंगे और इस पर हमें कापी लौकी की पैदावारी हमको मिल जाएगी जिससे हम अपने किचिन में भी यूज ले सकते हैं और कुछ अपने प्रोसियों को भी गिप्ट कर सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में दी गई जा आपको और भी नई नई जानकारी किचिन गार्ट एंसर रिलेटेट देते रहेंगे तो उसके लिए अगर आप हमारे अपडेट वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे गिर्दरवाटी का यूटूब कैनल को सब्सक्राइब कर उस बगल वाले लाइकन को और पर पर प्रेस